तो हम आपके लिए आज इस मुकाबली में Best Indies और South Africa का जो मुकाबला खेला जाने बाला है इसमें आपके लिए 25,000 का free giveaway विलाए गिबावे के लिए आप MyFamily में डाउनलोड कर लिजीगा सकते हो सुफर स्वोट्स वार्क सेंचूरियन में मुकाबला खेला जाने बाला है दोस्तो अच्छा वेकेट है आमतोर पर बले बाजी के लिए और साथ में ही थोड़ी बहुत पेस बॉलर की भी मदद यहां पर बिनती है आप यहां पर देखोगे तो 14 मुकाबले कुल्ले खे आती है उसके बाद एबरेज आप यहां पर देखोगे 177 यहां पर एबरेज स्कोर निकल कर आता है बात कर दोस्तों हाइस टोटल 241 जो कि साउथ अफरिका ने बनाया थे लोएस टोटल भी सोरन यहां पर साउथ अफरिका नहीं वनाया है वेनुवर स्कोरिंग वेडरन के बारे में यहां चर्चा की जाए तो आप देखोगे 150 150 से नीचे 3 बार 152 169 दो वार 172 189 तीन वार और 190 एबब में यहां पर 4 वार बनाया है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो 190 एबब से कि बल्लेबाजी के लिए अच्छी विकेट है और साउथ अफरिका यहां पहले बल मुकाबला खेला गया था जिसमें साउथ अफरिका ने 144 बनाया थे 1900 ओबर में और पाकिस्तानों से 149 बना कर चेस कर लिये थे आप यहां पर देखोगे 9 4 13 विकेट पेस बॉलर को मिले थे और इस्पिनर को मातर 4 विकेट मिले थे जबकि पाकिस्तान के पास क्वालिटी इस हैं उसके बाद जो साउथ अफरिका ने पहले बाले बाजिकर तो यह 203 बनाये थे 20 ओबर में और पाकिस्तान ने फिर उसे चेस कर लिया था 18 ही ओबर में 205 बना कर यहां पर भी देखोगे पेस बॉलर ने 4 विकेट निकाले तो इस पिनर ने 2 विकेट यहां पर निकाले थ देखोगे 222 बनाये थे साउथ अफरिका ने और उसे इंग्लेंड ने चेस कर लिये थे दोस्तों 226 बनाकर तो हाई स्कोरिंग मुकाबले तो इस वेनुपर हुए हैं इसमें भी आप देखोगे पेस बॉलर ने 9 विकेट निकाले और इस पिनर को मातर 2 विकेट यहां पर मि तो आप समझ सकते हो दोस्तों कि पेस बोलर के लिए आपको आपको आपके लिए इंपोडेंस बढ़ जाता है और सेकंड बात दोस्तों हमें टॉस के according हमारे टीम तयार करनी है इसलिए बोल रहा हूँ कि प्लीज आप टेलिग्राम जरूर जोइन कलीजी का लिंक आपको description में मिल जाएगी क्योंकि after toss मेरे पास जोवी information आती है न मैं टेलिग्राम पर ही आपके लिए provide कराता हूँ तो प्लीज आप टेलिग्राम जरूर हमारा जोइन कलीजी का लिंक आपको टेलिग्राम की वीडियो की description में मिल जाएगी तो चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम संभावित 11 के बारे में संभावित 11 के बारे में बात करें तो क्वंटन डिकॉक आपके लिए रिजा हेंडिक्स के साथ open करते हूँ ही नेजर आ जाएंगे रिजा हेंडिक्स जो कि अपने इतने best form में नहीं है फिर भी एक सांधार player है आप इन्हें try कर सकते हो क्वंटन डिकॉक दोस्तों केपनेंसी और वाइस केपनेंसी की important choice हो जाती है तो क्वंटन डिकॉक को तो आप बिल्कुल definitely अपने टीम में try कर सकते हो उसके बाद बात की जा दोस्तों यहाँ पर रावली रास रावली रास हो अभी recent PSL में बहुत अच्छा खिलकर आ रहा है दोस्तों यह भी अच्छे form में है एडन मार कराम जो की टीम के captain है और यहाँ पर भी आप इने captaincy बाइस captaincy दे सकते हो क्योंकि नमर चार पर यह बले बाजी करेंगो उसके साथ दोस्तों आपको दो आवर लगभग गेंद बाजी करकर देने बाले हैं फिर डैविड मिलर डै हैंडिक क्लास इन हैलिक क्लास इन का आप देखोगे दोस्तों यहाँ पर तो एक सांदार वल लिवाज हैंडिक क्लास इन यह भी आपके लिए ग्रेल लिख की चोई से वेंड फार नेल को आप इसमोल लिग में ट्राइ कर सकते हो क्योंकि डैथ होवर में गेंद बाजी करने यह आपको दोस्तों सुरुवात में गेंद बाजी करते हो इन जरा जाएंगे और लगबग दो अपर अपनी सुरुवात में करेंगे एक ओवर मिडल ओवर करेंगे और संभपता एक ओवर यह अपना डेथ होवर में करें तो एंगडी भी आपके लिए अच्छा उप्शन ह जाते हैं तबरेज समसी तबरेज समसी दोस्तों एक एबरेज औप्शन है क्योंकि इस्पिनर है इतना ज्यादा अट्रेक्टिव दोस्तों इस पिछ पर है नहीं बात करने दोस्तों बैस्ट इंडीज के बारे में तो काईले मायर्स जो कि ओपन करते होई नज़रा लेकि निकलस पूरन यह important pick-up के लिए हो सकती है, निकलस पूरन दोस्तों आपको important pick क्यों हो सकती है, क्योंकि inform बलेबाज है, अभी recent अच्छी बलेबाजी करकर आ रहा है, उसके अलावा दोस्तों left-hender बलेबाज है, और उसके बाद समरावरुक्स इतने important नहीं है, लेकिन रा रामन पाविल को आप अपनी टीम में try कर सकते हैं, रोमारियो सेफरण हैं, दोस्तों रामन रामारी हैं और या ओडन सिमित, एक कोई खिलता हूँ नजर आ जाएगा, जो भी खिलेगा, अपडेट में टेली राम पर कर दूँगा, उसके बाद बात करें, जैसन होल्डर है, जैसन होल्डर को बिल्कुल डेप ने लिए, आप अपनी टीम में रखिएगा, क्योंकि जैसन बाजी प्लस बले बाजी से दौनों से ही जैसन होल्डर आपके लिए कुछ अच्छा करकर दे सकते हैं, उसके बाद अकील हसन, अकील हसन दोस्तों, इस्पिन की quality इन में तो आपके लिए संभावित ग्या रहा है, अब हम प्लियर वेटल देख लिएते हैं, एडन मार कराम, एडन मार कराम को रोमारियो सेफर ने दोस्तों, दो बार आउट किया है, जबकि इनकी दोस्तों 25 गयनों पर 40 रोमारियो सेफर ने बनाए लेकिन उडन सिमित ने मातर एक ग नंसर आ जाए उसके बाद बात करें दोस्तो किषने परिशान किया है रोस्टन-चेस यह खेलेंगे तो अबडेट में टेलीग्राम पर करोंगा छार बॉल में तीन run की धिया है मात रोस्टन-चेस की सुम और एकमे बार आउट किया है इस्टार रॉक्रम अकील हसन की पास्थ बॉल में 18 बनाएं दूस्तों अच्छी खासी ठुकाई दिये लेकिन इन्हीं आउट रनन बना है एक बार जारी जोशिफ की तो 27 बॉल में 37 बनाएं 28 बॉल autism में और एक बार इंहों ने यह खेलेंगे तो अपडेट में टेलीग्राम पर आपके लिए कर दूँगा रिजा हैंडिक्स आकिल हसन की 10 बॉला में 15 रनमना हैं एक बार इन्होंने आउट भी किया है पहीं बात किजा डैविड मिलर के बारे में तो आप देखो कि जिसन होल्डर की पंदरा गेंदों में 23 रनमना हैं एक बार इन्होंने आउट किया है निकलस पूरन निकलस पूरन के बारे में बात करें तो इन्हें दोस्तों कंगिसो रवाडा ने आउट किया है 49 गेंदों में ज्यादा रन भी नहीं कर पाए 31 रन कियें और तीन वार रवाडा ने आउट किया है रवाडा निकलस पूरन को परेशान कर सकते हूं उसके बाद एंड्रेस नौरजी के बार इम बात करें तो 13 गेंदों में 27 रन इनों ने बनाएं और एक बार किया है इनकी तो अच्छी खासी इनों ने ठुकाई किये फिर टूरजी के पैस जो पेश है आज के समय में वह पेस किसी के पास नहीं है तो एंड्रेस नौरजी तो किसी को भी परेशानियाँ पर कर सकते हूं उसके बाद तबले टमरेस शंची की 37 गेंदों में और एक बार Stephenie में 18 किया है भूमतला इन दोनों को थिड़ा के लिग कायले मायर्स बेन पारनेल की एक बॉल पर आउट ही हैं दोस्तों एक बॉल ही इन्हों ने खिलिए बरजवान 14 यदि खिलेंगे तो अबडेट में टैलीग्राम पर करूँगा उसके बाद अकील हसन का देखो के तबरिय समसी के सामने दोस्तों थोड़ी सी नहीं परहिसानी आ आ जाएगा अब इसमें खिलने के क्या लाव हैं दोस्तों एक से दो मिनिट में बेंक बिड्रो मिल जाता है उसके लावर लो एंट्रिफी से लो कंपटीजन है तो आप एक बार जरू से ट्राइ करकर देखेगा अब हम टीम के बारे में चर्जा करते हैं विकिट कीपिंग स दोस्तों मैं यहाँ पर इन दोनों को अपनी टीम में ट्राइ करकर चलने वाला हूँ अब हम बात करते हैं बलेबाजी सेक्षन के बारे में रावली रासो संद्र आप्शन है डेफिनली इने ट्राइ कर सकते हो ब्रेंड अनिकिंग जो कि टॉप ओडर में बलेबाजी करते ह हुई नजर आ जाएंगे लगबग ऑपन ही करती हुई नजर आ जाएंगे लेकिन ऑपन में दोस्तों याद रखिएगा कि बॉलर भी इने को बहुत तगड़े ही मिलने वाले हैं उसके बाद राम्मन पावल आपके लिए इंपोडेंट चोहेस है और दोस्तों रिजा हैंड डिक्स को मैं ट्राइ करूँगा और दोस्तों में रावली रासMic को को ट्राइ और रांबन पॉवल को इन तीन बहले बादों को मैं अभी अपनी ट्राइ कर रहा हुं बात करह nodes के बारे में अपनी ट्राइल आउंड छिजियुक्स कर करणा के रहा हुए उसके बाद करहें ब किसी और को तो वो आप अपने अकोर्डिंग कर सकते हो या कोई भी चेंजिस करना चाहेते तो आप कर सकते हो मैं फिलाल किसी दिम दोस्तों ए टीम के साथ जाऊंगा लेकिन आपके अजो फानल टीमा आएगी न आफटर टोस विद कैप्टन वाइस कैप्टन टेलीग्राम पर आपके लिए मिल जाएगी तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर जोएन हमारा कर लेजी का लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो की डिस्किप्शन में मिल जाएगी आप टीम का फानल प्रिवीव में आपके लिए दिखा देता हूं यहाँ पर फानल प्रिवीव के बारे म बात करें उससे पहले captaincy, wise captaincy की बारे में चर्चा कर लेते हैं, तो आपके पास option है Adam Markram, Quantum Decox Kylie Myers, दोस्तो तीन option हो गए इसके अलाबा यदि आप try करना चाहेते हो तो रावली रासू रावली रूसू आपके लिए चार option में आभी आपके लिए दे रहा हो, लेकिन जो final captain, wise captain वो टेलेग्राम पर मिलेंगे, तो प्लीज आप टेलेग्राम ज़रू जोन कर लें जिखा, लिंक आपको टेलेग्राम की वीडियो को डिस्किप्शन में मिल जाई दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद